हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका एक नए फ्रेस वीडियो में भी हम लेकर रहा है आटू इंडिया से जुड़ वे कुछ फ्रेस फ्रेस अपडेट तो बने रहेगा और वीडियो अन तक आप जुड़ देखेगा ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो पाए तो यहाँ पर हम बात करें सबसे पहले अपडेट की तो वह आ रही है यहाँ पर टीवेस के तरफ से जी हैं दोफ्तों यहाँ पर टीवेस की टीवेस स्टार सेटी प्लस का डूल टोन इंडिया में लॉंच कर दिया गया है और हम आपको बदा देए इसकी प्राइज रखी अगर आपकी यूज करते हैं तो दूसरे ब्रैक में भी संतुलन जो बैलेंसिंग होती है वह एकदम बराबर काम करती है जैसे सीवेस में होता है एक यूज करो तो दोनों ब्रेक एक साथ काम करते हैं ठीक वैसा ही लगबग उसी की तरह यह ब्रेकिंग सिस्टम में तो यह पर एक अच्छा एक एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम देखने हों को मिल रहा है टीवेस के तरफ से और यहीं पर बात करें दूसरे अपडेट की तो वह भी टीवेस के तरफ से अजिया तो यहां पर टीवेस चुपिटर का ग्रेडी एडिशन इंडिया में लांच करी दिया जिसका प्राइज रखा गया है पर 55,990 रुपए एक तरुम देली और यहीं पर बात करें दूसरे अपडेट की तो वह आ रही यहां पर सुचुक्वी की तरफ से जिया तो जैसा कि इस समय मार्केट में कमपटीशन सा चल रहा है कि एडवेस बाइक को लेकि तो ठीक यहीं पर सुच्की ने भी अपनी एक नई एडवेंचरेस बाइक इंडिया में लॉंच की यह जिसका नाम है वी स्ट्रॉम 650 XT जी आ दोस्ति इसकी प्राइस रखेंगे यह वह रखेंगे यह 7,60,000 रुपए यह देखने वाली बात होगी क्योंकि यहां पर अल्रेडी बहुत सार सुच्की इंट्रॉडर से इसका एक स्पेशल एडिसन एडिया में लॉंच किया गया और बात करें इसमें कुछ चेंजेस की तो कुछ खास चेंजेस नहीं हुए इस्पेशल एडिसन में जहां तक की कुछ कास्मेटिक्स चेंजेस आपको देखने को मिल जाएगे हाँ यह जो बड़ी चेंजिंग आई है वो यह आई है कि इसमें आपको डूल ट्यून देखने को मिलेगा यानि कि पहले इंट्रॉडर सिफ एक कलर में सिंगल कलर में आती थी लेकिन अब यह आपको डबल कलर में देखने को मिलेगा अगर प्राइस की बात करें यहां पे तो सुच यह में लॉंच कर दिया गया और यह इसकी जो प्राइस रखी गई वह 28 से स्टार्ट होती और 32 तक जाती है जानी कि अगर आप इसका डिजल वेरियंट लेते हैं तो वह आपको लगवत 30 लाग का पड़ेगा और अगर आप इसका फुली लोडेड फीचर्स वाला टॉप पाता है क्योंकि यहां पर होंडा ने कासी अच्छे फीचर्स दे रखे हैं यहां पर CR-V में और हम कोशिस करेंगे कि हम इसको भी अगली वीडियो में कवर कर पाएं तो दोस्तों यह आज के कुछ अपडेट थे जो सबसे मेन अपडेट थे जो मैंने आपको बताए हूं उ